नमस्कार किसान भाइयों, Kisan Village यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मूली की खेती के बारे में, जिसे आप गर्मी और बरसात के मौसम में उगा करके बहुत ही अच्छी आय कर सकते हैं। यह खेती हमारे एक मित्र ने कर रखी है। तीस जून से यह किसान मूली की बिक्री भी मार्केट में कर रहे हैं। अभी वह चालीस रुपये के लगभग का भाव मूली को थोक में बेचकर उन्हें मिल रहा है। आपको अगस्त तक मूली की खेती में अच्छा भाव मिल जाता है। यह बीस से साठ रुपये के लगभग का भाव आपको अगस्त तक अपने एरिया के अनुसार मिल जाता है। यह आपके मंडी पर भी निर्भर करता है। मूली की खेती आप अगेती करके बहुत ही अच्छी आय कर सकते हैं। इसमें इस वीडियो का आप पूरा देखिए, इसमें मैं आपके सभी सवालों का जवाब दूंगा जिसकी जानकारी आप चाहते हैं। पहला सवाल है, यह कौन सी वैरायटी का बीज हम मूली की अगेती बुआई में काम में लें। इसके लिए आप पिछला वीडियो हमारा देखिए, जिसमें मैंने अब सभी अगेती वैरायटियों की जानकारी दी है। उन्हें आप ऑनलाइन खरीद भी सकते हैं। ये सभी अच्छी वैरायटियों के बीज हैं जो आपको अपने आसपास के मार्केट में भी आसानी से मिल जाएंगे, जो आपको अधिकतर अधिकतर तापमान में भी अच्छा उत्पादन देंगे। अब दूसरा सवाल है कि मूली की बुआई कब करें। ये किसान हिमाचल से हैं, वहाँ के तापमान के हिसाब से उन्होंने वहाँ बीस से पच्चीस मई के लगभग में ही इन्होंने मूली की बुआई कर दी है। हमारे यहाँ यूपी, एमपी, राजस्थान में मूली की अगेती बुआई जून के अंतिम सप्ताह में और जुलाई में की जाती है, जब तापमान थोड़ा कम होने लगता है। यूपी, एमपी, राजस्थान जैसे राज्यों में अगस्त तक आपको इसकी बिक्री से बीस से लेकर के पचास रुपये का भाव आसानी से मिल जाता है। यह मूली की खेती के लिए बहुत ही अच्छा भाव है। अब तीसरा सवाल आता है कि आप इसकी बुआई कैसे करें। इन किसान ने बेड प्लांटर यंत्र से इसकी बुआई की है, जो हमारे राजस्थान, एमपी, पंजाब जैसी जगहों के लिए भी बहुत ही अच्छी विधि है। आप मूली की खेती क्यारी में, बेड पर, नाली में और इसकी बुआई कर सकते हैं। आप हाथ की छटाई से, हाथ की रुपाई से और मशीन के द्वारा इसकी बीज की बुआई कर सकते हैं। अब चौथा सवाल आता है, कौन सा खाद आप मूली की खेती में देना आवश्यक है। तो इसके लिए आप आपको ध्यान रखना है कि मूली की खेती में गोबर की खाद के अधिक इस्तेमाल से मूली का सफ़ेद कलर बदलने लगता है और काला काला होने लगता है। इसके लिए आप इसकी खेती में गोबर का खाद थोड़ा कम काम में लें और इसमें आप जैसे टमाटर, मिर्ची में जो खाद, जो भी आवश्यक खाद आप काम में लेते हैं वो आप इसमें काम में ले सकते हैं। पांचवा सवाल है कि कौन सी कौन कौन सी रोग मूली की फसल में लगते हैं और किस दवाई की आवश्यकता आपको होगी, जो आपको मूली की बुआई से लेकर उत्पादन तक खेत में किसी भी अच्छी कंपनी के फंगिसाइड स्प्रे आप फसल पर करते रहें, जिससे फसल में फंगस नहीं लगेगा। इसके अलावा मूली की खेती में सफ़ेद मच्छर, हरा मच्छर, थ्रिप्स, पत्ती छेदक कीट भी अधिक लगता है। इसके लिए आप किसी भी पत्ती छेदक और कीटनाशक का उपयोग आप कर सकते हैं।
मूली की खेती में लगने वाले रोग की रोकथाम के लिए आप हमारा आगे आने वाला वीडियो ज़रूर देखिए, जिसमें आपको मूली की फसल में लगने वाले सभी रोग रोग की और कीट की जानकारी मिलेगी और उसका नियंत्रण आप किस तरीके से कर सकते हैं, इसकी सभी जानकारी हम आगे आने वाली वीडियो में देंगे। दो दिन के बाद में हमारे चैनल पर यह वीडियो आने वाला है। हमारे आने वाला वीडियो देखने के लिए आप Kisan Village यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियो आपको मिलती रहेगी। आशा करते हैं आपको यह वीडियो अच्छा लगा है। आपको जानकारी अच्छी लगी है तो आप वीडियो को अन्य किसानों को शेयर ज़रूर करिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और हमारे Kisan Village यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद।